Bhojpuri star khesari Lal Yadav contestant थे Big boss 13 के। इन्हें भी बड़ी जल्दी घर से बाहर निकाल दिया गया था और जब इन्होंने इंटरव्यू दिया टाइम्स ऑफ इंडिया को तो इन्होंने कहा कि जो शो का फॉर्मेट है वो इन्हें सूट नहीं करता, इंसान शैतान बन जाते हैं इस घर के अंदर और इस शो में अगर आगे बढ़ना है तो लोगों को गालियां देकर इंसल्ट करके ही बढ़ा जा सकता है, ये इनका कहना था।
वहां मैं शैतानों के बीच में था, वहां इंसान के रूप में सबके सब शैतानी हरकत कर रहे थे और वहां इंसान कोई है ही नहीं यार, क्या बोलेगा कोई।
ये है पॉपुलर YouTuber Dhurv rathee, जो रिसेंटली अपने Youtube चैनल पे एक वीडियो बनाते हैं और इस वीडियो में खेसारी भाई का नाम लेते हैं, चर्चा करते हैं। आइए थोड़ा डिटेल में समझते हैं, उससे पहले बता देना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, ठीक है। देखिए बात ऐसा है, जो ये Dhurv rathee है वीडियो बनाते हैं, ठीक है, Youtube पे बहुत पॉपुलर आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। हालांकि मैं वीडियो वीडियो उतना ज़्यादा देखता नहीं हूँ भाई साहब का, ठीक है। देखिए वो एक वीडियो बनाते हैं Big boss के ऊपर, ठीक है, और ये सच्चाई दिखाने का काम करते हैं कि आज से जो है एक दो साल पहले khesari Lal Yadav Big boss में जाते हैं, उनको कुछ दिन रखा जाता है, उसके बाद में Big boss से निकाल दिया जाता है। और निकालने के पीछे कारण यही होता है कि आप Big boss में जाओगे तो वहाँ पे झगड़ा झगड़ा मार लड़ाई माई बहन कुल करना पड़ेगा, हाँ गोबर में लोटना पड़ेगा, यही कुल चलता रहता है Big boss में, तब भी आपका वहाँ पर दबदबा बन पाएगा। और तुम जाके शरीफ इंसान के बैठोगे तो, तो आपका कोई काम नहीं होगा। और खेसारी भैया देखिए झगड़ालू इंसान तो बिल्कुल है ही नहीं है, ठीक है, तो उनको वहाँ पे वो सूट नहीं करता, वहाँ पे जो जाएगा, ठीक है। हालांकि Big boss में जाना ही बहुत बड़ी किस्मत की बात होती है, ऐसे ऐरे गहरे को नहीं बुलाते वो लोग, जिनका फैन बेस बहुत तगड़ा होता है उन्हीं को बुलाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो खेसारी भाई को वाइल्ड कार्ड एंट्री कराया गया था, आप सबको पता है, ये बहुत बड़ी बात होता है वाइल्ड कार्ड एंट्री, ठीक है, बीच में घुसेड़ दिया जाता है। तो खेसारी भाई कुछ दिन रहते हैं, उसके बाद में Big boss से उनको निकाल दिया जाता है। और इसके पीछे रीज़न ये होता है कि खेसारी भैया जो है वहाँ पे झगड़ा मार नहीं करना चाहते थे, ठीक है। वो बताते हैं भैया वहाँ पे हैवान रहते हैं, शैतान रहते हैं सारे, उन्हें कुछ बात समझने वाले नहीं है, आपसे आग उंगली करेंगे, आपसे लड़ाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उन सबको टीआरपी चाहिए और टीआरपी के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको वहीं पे सुहागरातें मनवा देते हैं अंदर, हाँ भाई <laughs> वो एक सुहागरात मनवा देते हैं, दो ठो जोड़ी बना लेते हैं, ग्रुप बना लेते हैं, इनसे लड़ते होते हैं, तो बाप पे मत जाना, माइक पे मत जाना, यही कुल चलता रहता है वहाँ पे, ऐसे कुछ होता नहीं है उस शो में। तो मैं तो हालांकि Big boss देखता नहीं हूँ, ठीक है, हमको कोई देखने को बोले तो हम नहीं देखेंगे। हाँ आजकल elvish Yadav भाई साहब गए हैं तो कभी कभी क्लिप देख लेता हूँ एल्विश के लिए, ठीक है, नहीं तो मैं वैसे देखता उखता नहीं हूँ, क्योंकि एल्विश का मैं बड़ा फैन रहा हूँ, ठीक है। अब बंदे में पावर है और पुनीत सुपरस्टार उन उनका भी बड़ा हम बड़ा ज़बरदस्त वाला फैन थे, ठीक है। वो दोनों तीनों तो मतलब इस साल का Big boss का तो मतलब पहली बार मुझे थोड़ा इंटरेस्ट लगा है Big boss में, और जब खेसारी भाई गए थे तब लगा था। तो क्या कहें, ये Dhurv rathee भाई साहब जो है खेसारी भाई के बारे में वीडियो बनाए, और पिछली बार एक बार थुगेश थगेश थगेश भी बनाए थे, थुगेश कोई यूट्यूबर थे, वो भी खेसारी भाई का नाम लिया अपने वीडियो में। अच्छा लगता है। बाकी आप सबका क्या मानना है comment करके बताओ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मारो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नमस्कार।